गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से किया जाता है एक एरे में इंसर्शन, और उसी के साथ साथ हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से किया जाता है एक एरे में डिलीशन। लेकिन हमने जो कोड देखा था वो हम लोगों ने देखा था सिर्फ इंसर्शन का, डिलीशन का कोड हम लोगों ने नहीं देखा था। तो आज देखेंगे डिलीशन का कोड। लेकिन थोड़ा सा आप लोगों के पिछले एपिसोड में बताई जाने वाली कथा को रिपीट करा देता हूँ, क्योंकि यार थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। ज़रा सा एरे बना लेता हूँ अपना। और यहाँ पर मान लो यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर ट्वेल्व है, यहाँ पर एटीन है, और मेरे पास मान लो एरे में बहुत सारी जगह है, इतनी जगह है कि मैं ज़ीरो से लेके निन्यानवे इंडेक्स तक इसमें एलिमेंट्स को भर सकता हूँ, यानी कि एरे का साइज़ सौ है। अब अगर मान लो बात की जाती है इंसर्शन की, यानी कि मान लो एक नया एलिमेंट आता है सेवेंटी नाइन, और ये सेवेंटी नाइन जो एलिमेंट है ना ये गुंडा है। क्या है? गुंडा है। ये एक बहुत बड़ा बदमाश है, और ये क्या कहता है कि इंडेक्स नंबर टू वाले एलिमेंट से कहता है कि भाई इंडेक्स नंबर टू मुझे तुम्हारी जगह मांगता है। ठीक है भाई, अब ट्वेल्व बोलेगा भाई क्यों मांगता है भाई, बोलेगा भाई मैं बदमाश है, मेरे को तुम्हारी जगह मांगता है भाई। ठीक है, तो अब क्या होगा, ट्वेल्व ये बात बताएगा अपने सारे आगे वाले एलिमेंट्स को। अब क्योंकि सेवेंटी नाइन को जाना है यहाँ पर इंडेक्स नंबर टू पर, तो क्या होगा कि इन सारे एलिमेंट्स को, मान लो यहाँ पर एक और एलिमेंट होता एट, तो इन सारे एलिमेंट्स को खिसकना पड़ेगा। अब यहाँ पर तो हमारे पास बहुत सारी जगह है एरे में, मैंने जैसे कि बताया ये पूरा नाइन्टी नाइन तक जा रहा है, तो यार अभी नाइन्टी नाइन जो है वो यहाँ पर आ जाएगा, तो मैं इसको यहाँ पर मिटा के और नाइन्टी नाइन जो है वो वहाँ पर लिख दूंगा जहाँ पर मैंने ये बनाया, तो नाइन्टी नाइन में यहाँ पर लिख देता हूँ, वही बात है। ठीक है, सो यहाँ पर ये पूरा एरे जा रहा है इस तरह से नाइन्टी नाइन तक। तो अब क्या होगा, एट को आना पड़ेगा यहाँ पर, एटीन को आना पड़ेगा यहाँ पर, और ट्वेल्व आएगा यहाँ पर, तब ये सेवेंटी नाइन भैया वापस से यहाँ पर आ पाएंगे। लेकिन अगर अब एक कोई नया इंसान आके ट्वेल्व को बोलता है कि भाई ट्वेल्व तुम ये एरे छोड़कर चले जाओ, तो जो ट्वेल्व का वो बोलेगा मैं एरे ही छोड़ के चले जाऊँ। ठीक है, बोलेगा हाँ इस एरे को छोड़कर चले जाओ। अब क्या होगा, अब मिल गया है बारह को संकेत एरे छोड़ने का। ठीक है, तो ये जो एलिमेंट है वो तो पिक्चर में रहा ही नहीं। पहले तो सेवेंटी नाइन कह रहा था मैं आऊँगा, तो मैं अभी इसको हटा देता हूँ, और अभी धमकी मिल गई है ट्वेल्व को एरे छोड़कर जाने की। तो क्या होगा, अगर मुझे ट्वेल्व को भगाना है इस एरे से, तो आप कहोगे कि यार सिंपल सा एक कहानी करो, ट्वेल्व को यहाँ से हटा दो। लेकिन हमको ये भी पता है कि भाई जो एरे होता है वो हमारा कंटीगुअस एलिमेंट्स का, सॉरी कंटिन्यूअस मेमोरी लोकेशंस में स्टोर्ड एलिमेंट्स का एक समाहार होता है, एक कलेक्शन होता है। यानी कि अगर एक एलिमेंट इंडेक्स ज़ीरो पर है तो इसका जो एड्रेस होगा वो यहाँ पर जो, अगर मान लो ये एड्रेस ट्वेल्व है तो ट्वेल्व प्लस फोर यहाँ पर ये सिक्सटीन होगा, ये ट्वेंटी होगा, और इसी तरह एड्रेस चलते रहेंगे। तो एक वॉइड तो यहाँ पर जो है ये एक्सेप्टेबल नहीं है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नॉट एक्सेप्टेबल. ठीक है, एक्सेप्टेबल, ये वॉइड यहाँ पर एक्सेप्टेबल नहीं है। तो हम क्या करें इस वॉइड को ख़त्म करने के लिए, एलिमेंट तो हमने डिलीट कर दिया। तो मैं यहाँ पर एक कोड लिखूंगा, मैं कहूँगा देखो भाई ये जो एरे है इसमें एक फॉर लूप चलाओ, और ये सी का कोड नहीं है, एक स्यूडो कोड है, मैं सिंपल लिख रहा हूँ। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं अब एलिमेंट को उल्टी दिशा में खिसकाऊंगा। तो मैं अगर यहाँ पर अपना इरेजर यूज़ करना चाहूँ तो मैं यहाँ पर इसको मिटा देता हूँ और यहाँ पर मैं इसको मिटा देता हूँ। अब मिट जा भाई, अरे मिट जा, हाँ मिट गया, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसको मिटा दिया है। अब यार यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, ड्रॉ में जाके बार बार पेन लेके आ रहा हूँ। मुझे पता है कि कोई ना कोई शॉर्टकट वन नोट में होता होगा, जैसे कि आप डायरेक्टली पिछले पेन में चले जाएं। किसी को पता है तो कमेंट में बताना यार मुझे, ठीक है, खोज के बताना अगर हो सके तो। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि मान लो ज़ीरो वन टू, फिर ये थ्री और फोर, तो इसका साइज़ कितना होगा, साइज़ इसका फाइव होगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि भाई देखो साइज़ हमारा फाइव है और उसी के साथ साथ कैपेसिटी हमारी सौ है, ठीक है। तो हमारे एरे की जो कैपेसिटी है वो इज़ इक्वल टू हंड्रेड है हमारे पास, ठीक है। तो कैपेसिटी सौ है, साइज़ फाइव है। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर, मैं करूँगा कि भाई देखो ऐसा है, आई को स्टार्ट करो साइज़ माइनस वन से, ठीक है, यानी कि फोर से स्टार्ट करो, और एलिमेंट्स को जो है खिसकाना हमें किधर है, इस दिशा में खिसकाना है। तो जो मैंने बात बोली वो गलत बोल दी, मैं इसको करेक्ट करता हूँ। तो मैं एक काम करूँगा, अगर हमारा जो I N D है जहाँ पर हम इंसर्ट करना चाहते हैं, जो कि हमारा इस केस में टू है, हम क्या करेंगे, आई को स्टार्ट करेंगे। मैं यहाँ पर फिर से इरेजर यूज़ करूँगा और यहाँ पर मैं इसको मिटाऊंगा, मैं साइज से स्टार्ट नहीं करूँगा, मैं यहाँ पर स्टार्ट करूँगा यहाँ से, यानी कि जो मेरा 18 है ये खिसकेगा पहले टू पर आएगा, यानी कि जो वॉइड बना है वो हमारा मान लो एंड इज इक्वल टू हमारा टू है, एंड इज इक्वल टू हमारा है वो इंडेक्स जहाँ पर हमने डिलीशन को परफॉर्म किया है, ठीक है, चूँकि इस केस में टू है। अब इस वॉइड को ख़त्म करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, I N D से लेकर, मुझे I N D से लेकर आई को चलाना पड़ेगा कहाँ तक, मुझे चलाना पड़ेगा साइज़ माइनस वन तक, ठीक है। और इस बार मैं आई प्लस प्लस करूँगा। मैं बहुत रफ कोड लिख रहा हूँ, यहाँ पर स्यूडो कोड लिख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कोलन लगा दिया, इसको बस आप एक रफ कोड समझो, मैं अभी आप लोगों को वी एस कोड में जाकर कोड लिख कर भी दिखाऊंगा, चिंता मत करना। फिर मैं यहाँ पर क्या लिखूँगा, मैं लिखूँगा ए, जो मेरा ए है वो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, एंड से स्टार्ट हो रहा है, टू से स्टार्ट हो रहा है। मैं लिखूँगा ए आई प्लस वन, ठीक है, A I is equal to A I plus one, ठीक है। तो यहाँ पर A I is equal to A I plus one, यानी कि जो एलिमेंट थ्री में है, यानी कि आई प्लस वन में है, उसको टू में ले आओ, तो A two is equal to A three हो जाएगा। तो ये किस तरह से चलेगा, अगर मैं इसको ब्रेक डाउन करूँ तो ये पहले चलेगा A two is equal to A three, यानी कि ये ए टू जो भी मेरा ए टू है यहाँ पर एरे का, मैं यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट को स्किप कर रहा हूँ, ठीक है।
फिर A three is equal to A four, देख लो यही हो रहा है, ए थ्री ए फोर को मैं ए थ्री में लेकर आ रहा हूँ। तो यहाँ पर फोर के लिए नहीं चलेगा। फोर के लिए क्यों नहीं चलेगा ये? क्योंकि यार यहाँ पर मैं थ्री में फोर वाले एलिमेंट को कॉपी कर ही दूंगा तो फोर में एक वॉइड बन जाएगा। ये वॉइड मैंने यहाँ पर फोर में भेज दिया है, तो मेरा एरे कुछ इस तरह से दिखेगा। फिर वन टू एटीन और एट, फिर यहाँ पर एक वॉइड बन जाएगा इंडेक्स फोर में, ठीक है। तो यहाँ पर ज़ीरो वन टू थ्री और यहाँ पर फोर आ जाएगा, ठीक है। सो मैं इसको कुछ इस तरह से लिख देता हूँ। और यहाँ पर हाँ, वैसे इसमें एक ऑप्शन होता है पता है इसको बनाने का, एरे जैसा पूरा बनाने का, लेकिन ठीक है यार हम लोग पेन से बना लेते हैं, कहाँ इतनी मेहनत करूँगा मैं। देखो zero one two three four में वन टू एटीन और एट आ गया आफ्टर डिलीशन। तो मैं इसको लिख देता हूँ यहाँ पर एरो लगाकर कि भाई आफ्टर डिलीशन ये कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है, आफ्टर डिलीशन, ठीक है। I hope कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। चलो अब चलते हैं वी एस कोड में, इसके कोड को भी लिख लेते हैं। और यार कोड को लिखना बहुत आसान हो गया है क्योंकि यहाँ पर मैंने ऑलमोस्ट कोड लिख ही दिया है। ये कोड ही है एक तरह से, बस मुझे सही से वैल्यूज़ को सटाना है और वी एस कोड में टाइप करना है। ऑलराइट गाइस, अब चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर। अगर आप लोगों ने यार ये नोट्स एक्सेस नहीं करें तो ये नोट्स एक्सेस ज़रूर कर लेना। playlist तो आपने कर ही ली होगी एक्सेस, मुझे पता है, पूछने की ज़रूरत ही नहीं है। आप मुझे पता है आप लोगों ने यहाँ क्लिक करके बुक मार्क किया है और यहाँ क्लिक करके सेव भी किया है और आप लोगों ने इसको कॉपी करके अपने व्हाट्सएप पर भी शेयर किया है, इसका स्क्रीनशॉट लेके इंस्टाग्राम पर भी शेयर किया है, तो थैंक यू वेरी मच उसके लिए। और यहाँ पर आ जाते हैं, जल्दी से एक नई फाइल बनाते हैं, eleven underscore deletion dot C. और यार ये कैप्स लॉक दब गया और हमने जो है कैप्स लॉक हटा के वापस से भी बना लिया। अब बॉयलर प्लेट कोड जो है वो डालना बहुत ज़रूरी है, लेकिन मैं क्योंकि कर रहा हूँ अपने इंसर्शन वाले कोड को ही पेस्ट, आप कहोगे ये क्या कर दिया, इंसर्शन वाले कोड को क्यों पेस्ट कर दिया? देखो भाई यहाँ पर मैं जो इंसर्शन कर रहा था, यहाँ पर अब मैं कह दूंगा कि भाई डिलीशन करो, डिलीशन, ठीक है, जहाँ इंसर्शन हो रहा था अब डिलीशन होगा और मैं काम एकदम वही करने वाला हूँ, ठीक है, बस मैं फंक्शन को चेंज कर रहा हूँ। डिलीट करने के लिए क्या-क्या चाहिए फंक्शन को, इस फंक्शन को क्या-क्या चाहिए डिलीट करने के लिए। देखो एक बात बता दूं, जो डिस्प्ले फंक्शन है वो वही रहेगा। अरे यार एरे को डिस्प्ले करने का फंक्शन थोड़ा ना बदलेगा डिलीशन और इंसर्शन के लिए। एरे को जो डिस्प्ले करता था पहले वही डिस्प्ले करेगा। अब भी एक एरे ले रहा है, एक इंटीजर ले रहा है और उसको डिस्प्ले कर दे रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इन डिलीशन नाम का एक फंक्शन बना रहा हूँ जो कि क्या करेगा, एक एरे को लेगा, एरे के साइज़ को लेगा, एरे की कैपेसिटी को लेगा, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे कैपेसिटी नहीं चाहिए, ठीक है, मैं यहाँ पर कैपेसिटी में कोई इंटरेस्ट नहीं रखता हूँ, मैं एरे में से डिलीशन कर ही दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर हाँ, अगर जो इंडेक्स है मेरी, एक चीज़ हो सकती है, जो मेरी जो इंडेक्स है जो मैंने दी है कि भाई ये डिलीट करो, अगर वो कैपेसिटी से आगे अगर आपको 238 में डिलीशन करो तो भाई 100 साइज़ के एरे में 238 इंडेक्स का डिलीशन कैसे होगा? तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि वो सारे चेक्स जो है आप वो लेके चल रहे हो अकाउंट में। चाहो तो एक इफ़ कंडीशन डाल देना यहाँ पे कि भाई अगर जो एरे की इंडेक्स दी गई है वो बड़ी है, एरे का जो कैपेसिटी माइनस वन है, तो सॉरी आप नहीं कर पाएंगे इंसर्शन, ऐसे कुछ प्रिंट करा दें। लेकिन यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ये जो कैपेसिटी है मुझे नहीं चाहिए, मुझे ना कोई एलिमेंट चाहिए, कोई इंसर्शन तो चल नहीं रहा है यहाँ पर, मुझे बस एक इंडेक्स चाहिए जहाँ पर मैं अपने डिलीशन को परफॉर्म कर सकूँ कि भाई ये रही इंडेक्स, यहाँ कर दो डिलीट, ठीक है। तो एरे है, साइज़ है, इंडेक्स है। अब मैंने यहाँ पर जिस तरह से आपको बताया कि मेरा फॉर लूप स्टार्ट होगा i is equal to index से लेके साइज़ माइनस वन तक, ठीक है। तो इंडेक्स से चालू होगा मेरा एरे, यानी कि मैं यहाँ पर इंडेक्स लिख देता हूँ और प्लस प्लस करते हुए मैं जाऊँगा i is less than size minus one तक, ठीक है, साइज़ माइनस वन तक। तो i is less than size minus one मैंने यहाँ पर लिख दिया। और इसका क्या मतलब हुआ कि ये जो मेरा लूप है चलेगा इंडेक्स तक चलेगा और साइज़ माइनस वन तक चलेगा, ठीक है। तो साइज़ माइनस वन तक अगर मुझे चलाना है तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा साइज़, ठीक है। तो साइज़ माइनस वन तक चलेगा क्योंकि ये लेस देन है, लेस देन इक्वल टू नहीं है। इसके अंदर मैंने क्या लिखा था, A I is equal to A I plus one, ठीक है। तो A I is equal to A I plus one लिख देते हैं। तो ए आई प्लस वन, उप्स, ये मैं यहाँ से हटा देता हूँ। A I is equal to A I plus one है, तो जो आई का प्लस वन है ये कट करके मैं यहाँ पर चिपका देता हूँ, दैट्स अबाउट इट, ठीक है। और यहाँ पर रिटर्न वन मैंने अभी हटा देता हूँ, मैं इसको अगर वॉइड भी कर दूँ तब भी चल जाएगा ये, ठीक है। तो मैं इसको वॉइड कर देता हूँ, कुछ रिटर्न नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इन डिलीशन क्या क्या ले रहा है, एरे ले रहा है, साइज़ ले रहा है और इंडेक्स ले रहा है। तो मैं वही चीज़ पास करा देता हूँ इसको। तो अभी अगर मैं ये कहूँ कि भाई देखो ऐसा है, मेरा जो एरे है उसमें इंडेक्स नंबर कहाँ पर है, मेरी इंडेक्स, इंडेक्स नंबर वन के एलिमेंट को डिलीट कर दो तो सात डिलीट हो जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मैं size minus equals to one करूँगा इस बार, प्लस इक्वल्स टू वन नहीं करूँगा। क्यों करूँगा ऐसा? क्योंकि यार साइज़ तो कम हो जाएगा ना जब मैं डिलीट करूँगा तो, और जब मैं इंसर्शन कर रहा था साइज़ मेरा बढ़ जा रहा था, क्योंकि यार एक एलिमेंट इंसर्ट हो गया तो साइज़ तो बढ़ ही जाएगा ना उसका, दस एलिमेंट थे ग्यारह हो गए, साइज़ में एक जोड़ना पड़ेगा। अब दस एलिमेंट थे नौ हो गए तो साइज़ में से एक घटाना पड़ेगा। तो डिलीशन में से मैं जो साइज़ है जो कि मैं स्टोर करके रख रहा हूँ वेरिएबल, ये साइज़ क्या है? ये साइज़ का मतलब ये है कि मेरे पास सौ की कैपेसिटी है, सौ में से कितने इस्तेमाल हो रहे हैं वो साइज़ है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना साइज़ और कैपेसिटी में। अब ये करने के बाद मैं ज़रा अपने इस फंक्शन को चेक कर लूँ कि यार ये सही भी है कि नहीं। तो मैंने यहाँ पर इसको साइज़ माइनस वन को इंक्लूसिव रखा है, ठीक है। तो ये यहाँ पर साइज़ माइनस वन इस केस में क्या हो जाएगा, साइज़ माइनस वन फोर हो जाएगा। आ, नहीं, ये मेरा फोर के लिए नहीं चलना चाहिए, तो मैं यहाँ पर साइज़ माइनस टू के लिए चलाऊँगा इसको।
साइज़ माइनस वन जो है वो इंक्लूसिव नहीं होना चाहिए। यहाँ पर देखो, मैं चाहता हूँ कि ये वाला जो है मेरा, अगर आप इस फॉर लूप को देखो तो ये इंडेक्स से स्टार्ट होगा, यानी कि ये टू से स्टार्ट होगा। जहाँ पर मैं डिलीशन करना चाहता हूँ वहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। और क्या होगा यहाँ पर, जो टू है उसमें क्या कॉपी हो जाएगा, थ्री वाला कॉपी हो जाएगा। और ये ये सब कब तक चलता रहेगा, ये चलता रहेगा मेरा साइज़ माइनस टू तक, क्योंकि ये मेरा साइज़ माइनस वन है और ये मेरा क्या है, ये साइज़ माइनस टू है मेरा, ठीक है। अब साइज़ डिपेंड करता है क्या है, इस केस में साइज़ फाइव है, मेरे इस एरे का साइज़ क्या है, इस केस इस केस में भी मेरे एरे का साइज़ फाइव है, तो साइज़ मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पर फाइव माइनस टू अगर मैं करूँ तो थ्री हो जाएगा, तो मुझे ये काम थ्री तक करना है बस, तो मैं साइज़ माइनस टू तक चलाऊँगा इसको, तो आई थिंक मुझे साइज़ माइनस वन रखना पड़ेगा कि फाइव माइनस वन जो होता है वो फोर होता है, तो ये थ्री तक ऑटोमेटिकली चलेगा। तो मैं साइज़ माइनस वन को इस तरह रखूँगा तो ये ऑटोमेटिकली इंडेक्स से लेकर साइज़ माइनस टू तक चलेगा। तो यहाँ पर अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो तो आप क्या करो ना, एक एग्जाम्पल लेके देख लिया करो कि भाई साइज़ माइनस वन में क्या वैल्यू आ रही है, इंडेक्स की क्या वैल्यू आ रही है। जैसे कि मैं अभी कंफ्यूज हो गया था इस वीडियो को बनाते समय, अभी चार सेकंड पहले मैं भूल गया कि साइज़ माइनस वन करना है, साइज़ माइनस टू करना है। तो मैं क्या हुआ, मैं इस एग्जाम्पल पे गया, मैंने यहाँ पर साइज़ में पाँच वैल्यू डाल कर देखी और पाँच माइनस वन चार हो गया, तो मुझे पता चल गया कि भाई ये चलेगा दो से लेके कहाँ तक, तीन चलेगा, चार तक नहीं चलेगा, क्योंकि अगर मैं लेस देन करूँगा, अगर मैं यहाँ पर कुछ जिस तरह से बनाऊँगा डिज़ाइन इसका आई इज़ लेस देन करूँगा तो ये साइज़ माइनस टू तक चलेगा मेरा, और वही मैं चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर इसको लिख दिया कुछ इस तरह से। और दूसरी बात ये कि जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो तब आप रन करके एक बार देख लो, और जब आप रन करके देखोगे यहाँ पर तब आपको खुद ही पता चल जाना है कि यार आपका जो प्रोग्राम है वो सही है या नहीं है। अब देखो index is equal to one में मैंने डिलीशन परफॉर्म किया तो मेरा एट वाला जो इंडेक्स वन का एलिमेंट था वो डिलीट हो गया, ठीक है। तो ये ज़ीरो कर दूंगा तो सेवन डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सेवन डिलीट हो गया। सो आई होप कि ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आप लोगों को। जो इंडेक्स मैंने दी है यहाँ पर वो डिलीट हो जा रही है और एरे जो है खिसक जा रहा है, यानी कि आप एरे को यहाँ पर जो है डिलीट कर सकते हो जो भी इंडेक्स पर एलिमेंट है उसको। और ये एकदम यार सिंपल सी चीज़ है, मैं इसको एडवांस सी भी बोल सकता हूँ, बट ये डेटा स्ट्रक्चर के अंदर आता है क्योंकि हम यहाँ पर एरेज पे ऑपरेशंस की बात कर रहे हैं इस तरह के। सो आई होप कि आप लोगों को यहाँ पर डिलीशन समझ में आ गया होगा। मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है खुद से कुछ प्रोग्राम लिखो और उसके बाद प्रैक्टिस करो। और मैं अभी ये कहूँगा कि अगर आप सिर्फ डेटा स्ट्रक्चर की प्रिपरेशन कर रहे हो तो C लैंग्वेज तो यार आपकी ऑलरेडी स्ट्रांग होगी। सो मैं कोड विद डिलीशन कर देता हूँ, यहाँ पर इंसर्शन लिखा रह गया था और ये भी डिलीशन, ये भी डिलीशन, कहीं मैंने गलती से कहीं पर इंसर्ट या इंसर्शन तो नहीं लिख दिया, नहीं लिखा है, ठीक है। सो बढ़िया है, अभी ये सब चीज़ें जो है आपको मिल जानी है। ये फाइल है तो सब मैंने टेन डॉट सी और इलेवन डॉट सी ये सब मैं डाल दूँगा। अब कभी-कभी क्या होता है कि जैसे मैंने सुबह दस बजे आठ बजे वीडियो अपलोड किया, तो आप एकदम से एक्सपेक्ट मत किया करो कि वहीं के वहीं मैं आपको पीडीएफ अपलोड करके दे दूंगा। मैं कम से कम पाँच या दस मिनट का टाइम लेके कर ही देता हूँ, कभी-कभी इंस्टेंट भी कर देता हूँ, ऐसी बात नहीं है। बट बहुत सारे ऐसे कमेंट आ जाते हैं कि यार आपने पीडीएफ प्रॉमिस की थी, आपने दी ही नहीं, ये गलत बात है। और ऐसा आप लोग मत करो यार मेरे साथ। आप लोग जाओ वेबसाइट पर, सब कुछ अवेलेबल करा रखा है यार, मैंने टाइप भी करके इसको डाला हुआ है। और उसी के साथ साथ नोट्स पे क्लिक करोगे यहाँ पर और ये देखो डाउनलोड हो गए नोट्स आपके, आराम से पढ़ो, नहीं तो सेव कर लो यहाँ पे डाउनलोड करके। सो ये चीज़ जो है आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो। वेबसाइट पे जाओ, कन्वीनियंट मेरे लिए, मुझे कभी खुद रेफ़र करना पड़ता है मटेरियल, तो मैं तो यार यहीं पे रेफ़र कर लेता हूँ, मैंने लिखा हुआ है सब कुछ। ये चीज़ मैंने जो हाथ से लिखी है उसी को टाइप करके रखा हुआ है, तो यहाँ पर कोई भी जो है टेंशन वाली बात नहीं है। मैंने यहाँ भी इतना बड़ा बड़ा लिखा हुआ है कि यार चाहे पीडीएफ में डाउनलोड कर लो, नहीं तो यहीं पर पढ़ लो, क्योंकि अगर आप फ़ोन वोन से पढ़ना चाहते हो तो आपके लिए कन्वीनियंट रहेगा कि आप साइट खोल के ही पढ़ दो, तो वो आपके लिए ज़्यादा कन्वीनियंट रहेगा। यहाँ टेबल लेवल बना के मैंने एकदम सेट कर दिया, सटा दिए, यही चीज़ जो है मैंने नोट्स में लिखी है। बट अगर आपको लगता है हैंड रिटन नोट्स से पढ़ना, जैसे कभी-कभी मेरी आंखों को जो है हैंड रिटन जो कि कलरफुल मैंने लिखे हुए हैं यहाँ पर नोट्स, वो लिखने में ज़्यादा अच्छा लगता है, तो वो चीज़ मैं कर लेता हूँ कभी-कभी। मैंने इमेज प्रीव्यू भी डाल रखा है, यहाँ पर क्लिक करोगे आप तो ये थोड़ा बड़ा होकर दिख जाएगा, और बड़ा देखना है तो इसको नई टैब में खोल लो इमेज को, जितना मन चाहे जूम करो, आपकी मर्ज़ी है। तो आई होप कि आप लोगों के लिए सब हेल्पफुल रहा होगा, सब कुछ हेल्पफुल चल रहा है आपके लिए। मैं सब कुछ अपडेट करता रहता हूँ कंटेंट को, और सिर्फ आपको पढ़ना है नोट्स तो आप ये हाइड प्लेयर कर दो, आपको यहाँ पर सिर्फ नोट्स पढ़ो आराम से, प्लेयर का डिस्ट्रैक्शन खत्म। वीडियो देखना है शो प्लेयर करके वीडियो चला दो। तो मैंने जो है यहाँ पर पूरी कोशिश करी है कि आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मैं यहाँ पर रखूँ, और मेरे हिसाब से इम्प्रूवमेंट आ भी रहा है। जिस हिसाब से मैं अभी कंटेंट दे रहा हूँ, आप लोगों को नोट्स दे रहा हूँ, यहाँ पर आप लोगों को टाइप कंटेंट दे रहा हूँ, हैंड रिटन नोट्स दे रहा हूँ, तो मेरे हिसाब से जिस हिसाब से मुझे फीडबैक मिलता है आप लोगों से, काफ़ी इंप्रूव मैं कर पा रहा हूँ, and I am really very happy about that. आप लोग सारे नोट्स जो चीज़ें मैं दे रहा हूँ वो डाउनलोड करो, playlist एक्सेस करो। बस मेरे लिए आप एक काम कर दो यार, playlist शेयर कर दो, चैनल शेयर कर दो, और जितने भी लोग जो है इंस्टाग्राम पर मुझे स्टोरी में टैग करते हैं, मुझे टैग करना मत भूलना। अगर आप ये playlist शेयर कर रहे हो, टैग ज़रूर करना मुझे। मैं आप लोगों को स्टोरी को वापस से शेयर मैं करता हूँ, जितने लोगों ने भी टैग किया है अभी तक मैंने सबकी स्टोरी शेयर की है। सो आई होप कि आप लोगों के लिए ये कोर्स हेल्पफुल रहा है। आने वाले वीडियोस में हम लोग जो है इस डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स की कथा को आगे बढ़ाते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। वीडियो को लाइक करना मत भूलना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.